गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं आपको भारतीय चित्रकला एवं मूर्तिकला के इतिहास में गुप्तकालीन मूर्तिकला पढ़ा रही थी। मैंने अपने पिछले वीडियो में गुप्तकालीन उल्लेखनीय मूर्तियों को पर विस्तार से चर्चा की थी। आज मैं गुप्तकालीन मूर्तिकला की विशेषताओं के बारे में आप लोगों को बताने जा रही हूँ। गुप्तकालीन मूर्तिकला में कुछ विशेषताएँ हमें दिखाई देती हैं, जो निम्न प्रकार से हैं। प्रथम, कला में देवत्व की भावना का गुप्तकालीन कलाकारों ने सफलतापूर्वक अंकन किया। शरीर को एक पवित्र मंदिर के रूप में माना, जिसके भीतर आत्मा रूपी देवता वास करता है। इस प्रकार आचार तत्व और सौंदर्य दोनों का संगम गुप्तकालीन कला में देखा जा सकता है। दूसरे दूसरी विशेषता, गुप्तकालीन मूर्तियों में बाहरी सौंदर्य और आत्मिक भावों का अनूठा संगम हमें गुप्तकालीन मूर्तिकला में दिखाई, गुप्तकालीन मूर्तियों में दिखाई देता है। तीसरी विशेषता, गुप्त काल में मानव शरीर को प्रधान स्तर दिया गया है, प्रकृति यानी प्रमुख स्थान दिया गया है, प्रकृति पृष्ठभूमि में बनाई गई है और दृश्यमान प्रतिमा के शरीर के अंदर अदृश्य दैवी शक्ति के अस्तित्व की संकल्पना को मानव शरीर सौंदर्य की पराकाष्ठा पर पहुँचा दिया गया है। यानी कि जो मानव आकृतियाँ अंकित की गई हैं, उनके अंदर एक अदृश्य देवत्व के भाव को दिखाया गया है। उसके कारण वे मूर्तियाँ बहुत ही शालीन और सौम्य प्रतीत होती हैं। चौथी विशेषता, गुप्तकालीन मूर्तियों में मथुरा मूर्ति की कोमलता और अमरावती शिल्प के सौंदर्य का एक उचित मिश्रण दिखाई देता है। सौकुमार्य का गांधीर्य के साथ, रमणीयता का संयम के साथ तथा यथार्थ का आदर्श के साथ सुंदर समन्वय गुप्तकालीन कला में देखने को मिलता है। पांचवी विशेषता, गुप्तकालीन मूर्ति कला का लक्ष्य रूप और सौंदर्य के आदर्श की प्राप्ति का था। अतः सुंदर और कोमल शरीर की संरचना हमें देखने को मिलती है। नए नए उपमान निर्धारित किए गए, जिसमें धनुषाकार भौहें, खंजन अथवा हिरनी जैसे नेत्र, शुक के समान नासिका, बिंब फल जैसे लाल अधरोष्ठ, शंख के समान ग्रीवा, अंडाकार मुखाकृति, कदली के समान जंघाएँ, पृथुल नितंब और क्षीण कटी उस युग के शारीरिक सौंदर्य के मापदंड थे। शारीरिक सौंदर्य को उजागर करने के लिए हल्के और कम आभूषण तथा पारदर्शी वस्त्रों का प्रयोग गुप्तकालीन मूर्तिकला में देखने को मिलता है। सातवीं विशेषता, शारीरिक सौंदर्य की सृष्टि के लिए विषयानुकूल आसन तथा मुद्राओं का प्रयोग यहाँ की मूर्ति शिल्प में देखने को मिलता है। प्रतिमाएँ खड़ी एवं बैठी हैं। खड़ी प्रतिमाओं में समभंग अथवा त्रिभंग, बैठी प्रतिमाओं में वज्र पर्यंक, पद्मासन, अर्ध पर्यंक और सुख आसन में उन्हें बनाया गया है। प्रमुख हस्त मुद्राओं में अभय मुद्रा, अंजलि मुद्रा, ध्यान मुद्रा, वरद मुद्रा आदि देखने को मिलती है। बुद्ध को भूमि स्पर्श मुद्रा और धर्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में दर्शाया गया है। गुप्त काल में वर्णनात्मकता के स्थान पर दृश्यात्मकता के दर्शन होते हैं। सभी शैली की प्रधानता यानी व्यक्ति चित्र की प्रधानता हमें गुप्तकालीन मूर्तियों में देखने को मिलती है। गुप्तकालीन मूर्तियों में मृण मूर्तियाँ भी जो मिली हैं, उनमें सौंदर्यपूर्ण संरचना लोक जीवन से संबंधित कृतियाँ दिखाई देती हैं। छोटी आकृतियों के ऊपरी भाग में छिद्र से उनको घर में लटकाने एवं सजाने के उद्देश्य भी यहाँ पर दिखाई देते हैं। स्त्रियों की केश सज्जा अत्यंत विशिष्ट बनाई गई है तथा कहीं कहीं पर मुकुट भी बहुत ही सुंदर एवं अलंकृत देखने को मिलते हैं। गुप्त शैली में निर्मित लघु मृण मूर्तियाँ और मृत्तिका संपूर्ण भारतवर्ष में पाई गई हैं। गुप्त काल मूर्ति कला की दृष्टि से ही नहीं, वास्तुकला की दृष्टि से भी अतुलनीय रहा है। धन्यवाद।
गुप्त काल में हमें बहुत बहुत सारी मूर्तियाँ, मृण मूर्तियाँ जो देखने को मिली हैं, उनमें मिथुन, किन्नर मुथुन, उत्तेजक दृश्य, घट वाटिका, माँ पुत्र, शालभंजिका, कुमराहार आदि उल्लेखनीय है। राजघाट से प्राप्त एक बहुत सुंदर मृण मूर्ति, स्त्री मूर्ति अत्यंत सुंदर है। इसके अतिरिक्त राजघाट से प्राप्त एक विष्णु मूर्ति को चक्र गदा के साथ जंगी जंगी का और वनमाला धारण किए हुए दर्शाया गया है। गुप्तकालीन मूर्ति कला की जो विशेषताएँ मैं आपको पढ़ा रही हूँ, उनसे इतर ये मर्ण मृण मूर्तियाँ तकनीकी दृष्टि से एकल या दोहरे सांचे से निर्मित हैं या फिर एक हाथ से निर्मित है, किंतु ज़्यादातर आकृतियाँ सांचों में बनी हुई प्राप्त हैं। ये मूर्तियाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था, संपूर्ण भारतवर्ष से हमें प्राप्त होती हैं। पटना और सहेत महेत के रामायण, पटना से सेहत महेत के रामायण फलक, कसिया की बुद्ध और अन्य आकृतियों से संबंधित मृण मूर्तियाँ, वहीं भीतर गाँव की ब्राह्मण धर्म विषयक आकृतियाँ, बीटा और वसाड़ की लघु मूर्तियाँ, पवाया की उद्भत आकृतियाँ, महास्थान और बंगाल के वर्तुलाकार और बड़े आकार के फलक दृश्य, कौशाम्बी की लघु मूर्तियाँ, पशु और सिर, राजघाट की पशु और मानव आकृतियाँ, अहिच्छत्र की बड़े आकार की आकृतियाँ, पंजाब एवं कश्मीर से प्राप्त अन्य आकृतियाँ आदि सभी गुप्तकालीन मृण मूर्तियों के उत्कृष्ट उदाहरण हैं। इन मृण मूर्तियों में हमें लोक जीवन का समस्त संसार दिखाई देता है और ये लोग, ये मूर्ति, ये मृण मूर्तियाँ गुप्तकालीन संस्कृति की भी उत्तम परिचायक हैं। धन्यवाद।